देखिए क्वेश्चन बहुत चूंकि दिया बड़ा अजीब तरीके से है इसलिए समझने में थोड़ा सा दिक्कत करता है। लिखा है आई 4.23 क्वेश्चन नंबर है, 4.22 देखिएगा। लिखा a uniform magnetic field of 1.5 tesla, क्या दिया गया है? बी, बी दिया गया है 1.5 टेस्ला। ये एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, exist in a cylindrical region of radius 10 centimetre. जो रीजन है सिलेंड्रिकल रीजन, वो रेडियस कितनी है? 10 सेंटीमीटर। बोले तो हम डायरेक्ट 0.1 मीटर लिख सकते हैं, काहे को टेन पावर माइनस टू लिखे हैं उठा करके, ठीक है। Its direction is being parallel to the axis along east to west, east to west कहा गया है, ठीक है। जैसे सिलेंडर का मतलब जैसे ड्रम हो आपका, खाली ड्रम, ड्रम में आप ऐसे खड़े हो जाओ तो आप खड़े हैं नहीं, उसके एक्सिस पर है ना, खाली ड्रम में खड़े हो जाओ, पानी में खड़े हो जाना और ड्रम को लिटा दो, ईस्ट वेस्ट कर दो जिधर आपको मन हो। तो हमने क्या किया, एक ड्रम बना दिया ऐसे, एक, एक सिलेंडर बना दिया, ठीक है, और ये सिलेंडर है। ज़्यादा टेक्निकल डायग्राम से टेक्निक ज़्यादा हो जाएगी टेक्निकल, और हम यहाँ पर फिलहाल ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ ले रहे हैं। ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसको ऐसे भी उल्टा भी कर सकते हैं, ये ईस्ट वेस्ट हो सकता है, ये आप पर डिपेंड करता है कि आप प्रैक्टिकली उसको कैसे लेते हैं। तो कहते हैं ईस्ट से वेस्ट डायरेक्शन में एक मैग्नेटिक फील्ड है, यानी मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन किधर है? ईस्ट टू वेस्ट बोला है ना, नहीं एक मिनट पढ़ लेते हैं जरा। Exist in a region being parallel to the axis along the east to west, यानी ईस्ट से वेस्ट डायरेक्शन में ये मैग्नेटिक फील्ड है, यानी कि इधर नॉर्थ पोल रहा होगा, उधर साउथ पोल, वहां से इलेक्ट्रिक लाइन इधर मैग्नेटिक लाइन इधर आई होंगी, ठीक है, ऐसा बोला इन्होंने। A wire carrying a current of 7 ampere in the north to south direction passing through its region. एक वायर इसके रीजन से पास हो रहा है, यानी कि आप उस ड्रम में खड़े हैं और हमने ड्रम के बगल से एक छेद कर दिया, ऐसे वायर घुसेड़ दिया, ठीक है। तो इधर नॉर्थ से साउथ डायरेक्शन में एक वायर ऐसे है, इसके अंदर से एंट्री कर रहा है। प्रैक्टिकली बात समझ में आ रही ना, एक जैसे ड्रम है और ड्रम में ऐसे छेद कर दीजिए आप, तो ड्रम के सेंटर पे आप खड़े हैं ऐसे बीच में, ये ईस्ट वेस्ट हो गया, और ड्रम में ऐसे छेद कर दिया, एक वायर को ऐसे गुजर दिया, एक, एक रॉड उसके अंदर गुजर दी, वो रॉड वायर हो गया, और वो किधर है? नॉर्थ से साउथ डायरेक्शन में, और उसमें एक आई करंट फ्लो हो रही है। कितने एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है? 7 एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। अच्छा, What is the magnitude and direction of the force in the wire if the wire intersect the axis. यानी ये वायर इसकी एक्सिस को इंटरसेक्ट करता हुआ ऐसे जा रहा है, ठीक है। यानी कुल मिलाकर जब आप खड़े हैं मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन में और हम जो राड घुसेड़े हैं वो आपके अंदर से होता हुआ निकल गया, ठीक है, जैसे नाग नाथा जाता है। तो कहते हैं ये जो वायर है इस पर मैग्नेटिक फोर्स कितना एक्ट करेगा, एफ की वैल्यू निकालनी है आपको, ठीक है। यानी कि पहला पार्ट है आपको एफ की वैल्यू, पहली कंडीशन ये हमने डायग्राम बना दिया है। तो यानी कि ये जो, ये जो रीजन है, ये ड्रम का रीजन है, इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड है ना, तो इस, इस मैग्नेटिक फील्ड में कितनी लंबाई तक वायर इसके अंदर है, इतनी लंबाई तक है ना, तो एल कितना यहाँ पर है, टू आर है। जो ये वायर है वो टू आर लेंथ तक है, टू आर बोले तो जीरो पॉइंट टू मीटर तक है। तो इस पर अच्छा मैग्नेटिक फील्ड, इस वायर पे मैग्नेटिक फील्ड ऐसे लग रहा है ना, यही तो मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन है, तो हर जगह उसी डायरेक्शन में है। तो इस पर कह रहे हैं मैग्नेटिक फोर्स कितना काम करेगा, तो एफ निकाल लो। एफ क्या होगा, आई, अरे यार क्रॉस प्रोडक्ट निकालोगे, डायरेक्ट फार्मूला, आप, आप वेक्टोरियल नहीं सॉल्व कर रहे हैं इसको। I B L sine theta बोले तो 90, I is what 7, B is what 1.5, L is what 0.2। और इसमें अप्रॉक्स ना करिए, मल्टीप्लाई छोटा है तो काहे डायरेक्ट लिखे, हम बड़े इंटेलिजेंट हैं, पंद्रह दूनी तीस, तीस बोले तो 0.3, ये तो आएगा ना, सातों की 2.1 न्यूटन, इतना फोर्स इस पे एक्ट करेगा पहले पार्ट का। इसको नोट करिए। और फोर्स की डायरेक्शन चूंकि हमने यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट नहीं लगाया है इसलिए हम वो क्रॉस वाला कोई यहाँ चक्कर नहीं लगाएंगे। हम फोर्स डायरेक्शन निकालने के लिए क्या करें, right hand palm rule number 2, force के लिए 2 लगता है, वो लेफ्ट हैंड रूल भी लगा सकते हो, लेकिन अब काहे को सस्ता वाला रूल लगाए। ये किधर है करंट, और ये मैग्नेटिक फील्ड, ये करंट, ये मैग्नेटिक फील्ड, ऐसे हाथ टेढ़ा हो जाता। तो फोर्स किधर लग रहा है, इनवर्ड, तो फोर्स इनवर्ड हो जाएगा, इनवर्ड। आपके जो बुक में डायग्राम है उसके हिसाब से इनवर्ड, कॉपी भी जो बनाया आपने, अब कॉपी में टू डी ही बना पाओगे, अब ये तो करोगे नहीं, एक सिलेंडर खड़ा कर दिया उसमें कॉपी बंदे नहीं हो पा रही है, लेकिन आप कृपया धीरे से कॉपी खोलें क्योंकि अंदर सिलेंडर है, तो ऐसा नहीं कर सकते ना आप। सेकेंड पार्ट कह रहा है कि the wire is turned from north south to north east और नॉर्थ वेस्ट। एक्चुअली हो ये रहा है कि ये सिलेंडर है आपका, बोले रे दादा सिलेंडरों का खा पी के मोटा हो गया, अब मजबूरी है तो जगह बनानी है हमको। इस सिलेंडर में जो मैग्नेटिक फील्ड था वो इधर की तरफ था, ठीक है, ये था ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में था, ठीक है। कोई दिक्कत हो रही है क्या आपको? दोनों को दिक्कत है कोई? तो वो जब दिक्कत हुआ करे तो उस दिन आप घर में बैठा करिए आराम से, क्योंकि क्लास को डिस्टर्ब ना करें तो बेहतर होगा, ठीक है।
अच्छा, ये आपका होता है ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। चलिए मैं चूंकि हमने लिखा है तो थोड़ा एक चीज़ पूछ लेते हैं। अब आप सोच रहे बड़ा <laughs> सस्ता क्वेश्चन पूछ रहे हैं, न्यूज़पेपर का फुल फॉर्म क्या होता है? बोले अरे इतना नहीं आता वाजपेयी को, मैं पूरी बात बोल रहा हूँ, मैंने न्यूज़पेपर लिखा है। क्या होता है न्यूज़पेपर का फुल फॉर्म? अब आप सोच रहे होंगे इतना तो हमको मालूम है, नहीं मालूम क्या होता है। North east west south past and present events review, यही तो करता है न्यूज़पेपर, यही तो करता है ना, पास्ट और प्रेजेंट की इवेंट्स का रिव्यू करता है ना। तो ये न्यूज़पेपर का फुल फॉर्म होता है, उससे फिलहाल हमको मतलब नहीं है। अरे यार तुमको मालूम है, आपको नहीं फुल फॉर्म बन रहा नहीं बन रहा है, बन रहा है ना। एक किताब मैंने पढ़ी थी, सरन माहेश्वरी की थी, सरन माहेश्वरी की थी, 21वीं सदी के शब्दकोश। मैं बात कर रहा हूँ सन 1992 की, 91 या 92 की बात कर रहा हूँ। यहाँ के चीफ मेडिकल ऑफिसर हुआ करते थे डॉक्टर जे पी सिंह साहब, उनके पास ये बुक हुआ करती थी। तो मैं एक बार लाया था, तो मैंने बहुत सारे वर्ड्स उससे, चूंकि किताब मांग के लाए थे, तो हमने एक डायरी पूरी बनाई थी, वो हमारे मामा का लड़का चुरा ले गया था, वो पगला गया, पता नहीं डायरी कहाँ पड़ी हुई। तो कुछ चीज़ें हमको याद हो गई थी। देखिए सही हो रहा है नहीं हो रहा है। अब सरन माहेश्वरी की किताब थी, वो राइटर थे, अब थे थी हमें नहीं मालूम, तो उन्होंने कुछ बनाया होगा भाई, जो है राइटर का दिमाग चल गया। अब देखो कह क्या रहे हैं कि ये नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट ये होता है ना, और या साउथ वेस्ट ये होता है, तो यानी कि जो आपकी रॉड थी ना वो ऐसे रख दी गई, अब ऐसे रख दी गई। पहले रॉड कैसे रखी हुई थी, इधर रखी हुई थी ना, अब रॉड ऐसे रख दी गई है। अच्छा ये क्या चीज़ थी, ये रेडियस थी, डायमीटर था सिलेंडर का, सिलेंडर वैसे रखा हुआ है, ठीक है। अब ये बताइए कि ये रॉड का, हाँ बताएं तो है, तो या तो नॉर्थ ईस्ट है, या तो, या तो ऐसे रख दो, या तो ऐसे रख दो, या तो नॉर्थ ईस्ट में रख दो ऐसे, या तो नॉर्थ वेस्ट ऐसे रख दो, ऐसे रॉड को रख दो, वो कहना चाहिए। और लगा दिया बीच में ना, दोनों बातें थोड़ी हम बनाएंगे, दोनों बना दें, दो रॉड हो जाएंगे। अच्छा अब क्या बताइए, ये इधर देखिए इतना रॉड इसके अंदर था ना पहले, क्या उतना ही रॉड इसके अंदर है? अब मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जो रॉड है उसकी लेंथ बढ़ गई है ना, पहले कितनी रॉड की लेंथ थी, एल, हाँ एल थी ना, उसको आपने टू आर, टू आर क्या बोला, थी। पूछा क्या गया? कभी आपने यूपीएससी का इंटरव्यू देखा ना, जितना पूछा जाए उसका आंसर दीजिए। कितनी रॉड इसके अंदर थी? नहीं, मैंने भी नहीं देखा है, हमारा हुए नहीं कभी, हमने फार्म ही नहीं भरा, मालूम था हमारी औकात नहीं है। ये इसकी लेंथ कितनी है? ये एल डैश है ना, तो क्या इस एल डैश की वैल्यू हम निकाल सकते हैं? निकाल सकते हैं ना, निकालो। कैसे निकाला जाएगा? ये एल है ना, तो ये भी तो एल होगा, और ये मान लें हम थीटा, तो एल डैश की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको? एल डैश निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा यहाँ पर? हैं, साइन थीटा लगा दें, साइन थीटा, थीटा का नहीं, ये थीटा मानो, ये थीटा मानो, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। साइन थीटा ये वाली साइड मांगोगे हमसे, ये वाली साइड हमको मालूम नहीं है, तो थीटा अगर मानेंगे तो परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा? एल, और ये एल डैश हो जाएगा, तो एल डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी? एल अपान साइन थीटा। बात समझ में आ रही नहीं आ रही है? तो इतना रॉड मैग्नेटिक फील्ड के अंदर आया कि नहीं आया है? अब फोर्स ऑन द रॉड अगर निकालें, force on the rod F dash, तो I B L sine theta होता है ना, तो I B L dash into sine theta, चूंकि current carrying conductor magnetic field से कितना एंगल बना रहा है? थीटा, यही तो, ये भी थीटा होगा ना, नहीं होगा। एल डैश की वैल्यू निकाल चुके हैं आप, तो आई बी एल डैश क्या होगा? L upon sine theta into sine theta, ये कैंसिल हो गया तो आ गया आई बी एल। वैल्यू तो निकाल चुके हैं ना आप आई बी एल की, वैल्यू वही आ रही है, यानी कि ये कितनी वैल्यू आएगी? ये आपका 2.1 न्यूटन, डायरेक्शन वही डाउनवर्ड होगी अगर कि इसकी भी डायरेक्शन चाहो तो निकाल लो, नोट करिए इसको। तीसरा पार्ट कह रहा है कि the wire in the north south direction is lowered from the axis by diameter axis by a distance of 6 centimetre. जरा समझिएगा, अब तो प्रैक्टिकली थोड़ा समझना पड़ेगा। ये जो सिलेंडर था उसके बीच में आप खड़े हुए थे, ठीक है, वो मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन थी, और नॉर्थ साउथ डायरेक्शन, और वो जो रॉड था वो कहाँ से एंट्री किया था? बिल्कुल सेंटर से एंट्री किया था। आप बोले वो सें-, पहले सेंटर पे था ना पहले, और बाद में सेंटर से हमने ऐसे घुमा दिया था, नॉर्थ वेस्ट कर दिया था। आप कह रहे हो सेंटर से 6 सेंटीमीटर नीचे कर दिया गया, ठीक है। अब देखो जरा, तो डायग्राम थोड़ा अब जो हमारे लिए सहूलियत वाला डायग्राम बना रहा है, ये था, ये वो सिलेंडर दिखाई पड़ रहा है, इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है। और ये रॉड था, अब दिक्कत ऐसे रॉड में लोअर नहीं कर पाएंगे हम, अगर ऐसे रॉड बनाएंगे तो हम नीचे कैसे खिसकाएंगे उसको, थ्री डी में तो खिसका ले जाएंगे। थ्री डी में ऐसे ड्रम खड़ा कर दो और ड्रम खड़ा जिधर उधर मैग्नेटिक फील्ड है, और बीचों बीच रॉड ऐसे एंट्री कर दो और उसको छः सेंटीमीटर नीचे कर दो, कर सकते हैं आप, लेकिन यहाँ नहीं कर पाएंगे ना। तो ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ये करंट फ्लो हो रही थी ना, इसमें आई ईस्ट वेस्ट उधर ले लो, मैग्नेटिक फील्ड को ले लो ईस्ट वेस्ट। तो अगर नॉर्थ साउथ इधर है, अगर नॉर्थ साउथ इधर दिखाया है तो ईस्ट वेस्ट किधर दिखाएंगे? इन्होंने कहा वेस्ट नीचे होगा ईस्ट ऊपर होगा, हमें नहीं मालूम। सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। किधर? ईस्ट तरफ अपना मुंह करिए, वेस्ट तरफ पीठ करिए, दायां हाथ साउथ की तरफ, ये हाथ नॉर्थ तरफ, ठीक है। तो यानी कि आपका जो मैग्नेटिक फील्ड वो किधर था? इधर था ना, किधर से किधर था? ईस्ट वेस्ट था ना, यानी ये मैग्नेटिक फील्ड था, सही कह रहा हूं ना मैं, ये ये मैग्नेटिक फील्ड था। अब देखो कह रहे हैं जो रॉड है ना ये इस पोजीशन में था, पी क्यू पोजीशन में, वो छः सेंटीमीटर नीचे खिसक गया, नीचे खिसक गया। तो अब बताइए छः सेंटीमीटर नीचे खिसक गया तो क्या उसी लेंथ का रॉड मैग्नेटिक फील्ड के अंदर है कि कम हो गया? तो ये जो लेंथ हो गई यही निकाल लीजिए आप। ये लेंथ हमने क्या मानी, टू एक्स, और इसकी रेडियस आपको दी हुई है, तो ये रेडियस है आर, और ये छः सेंटीमीटर खिसका है, तो क्या एक्स का मान निकाल सकते हैं आप? आर दिया है ना, कितना दिया है? आर दिया है दस सेंटीमीटर, सेंटीमीटर की बात कर रहा हूँ, तो एक्स कितना आ जाएगा? चार सेंटीमीटर आ जाएगा ना, यही वैल्यू आई है ना, नहीं इसलिए मैं देख नहीं रहा हूँ। एक्स इनका आठ, एक मिनट, दस की स्क्वायर है, ठीक है, चार ही तो आएगी, इडियट है क्या, अजीब आदमी हो तुम, चार बता रहे हो हैं। तो एक्स का मान कितना आएगा? आठ सेंटीमीटर आएगा ना। तो आपकी जो length P dash Q dash जो कि मैग्नेटिक फील्ड के अंदर है उसकी लेंथ टू एक्स मानी है ना, मतलब सोलह सेंटीमीटर होगी ना, ten power minus two metre. तो अब उस पर फोर्स कितना लगेगा? आई बी और एल क्या होगा? एल हो जाएगा टू एक्स। इसको आप चाहो तो एल डैश मान लो या एल डबल डैश मान लो, तो एल डबल डैश हो जाएगा। तो आई कितना दिया है, कितने एम्पियर की करंट है? सेवन एम्पियर की करंट है। मैग्नेटिक फील्ड कितना है? Zero point one five. L double dash कितना है? तो ये कहाँ से कौन बोल रहा है, हम ही सुन रहे हैं क्या, कान में गूंज रहा है क्या? Sixteen to ten power minus two, value निकाल लीजिए कितना आएगा, one point six eight newton. Direction क्या होगी? करंट तो ऐसे ही फ्लो हो रही थी इसमें, तो डायरेक्शन तो डाउनवर्ड ही काम करेगी। समझ में आ गई बात? ये क्वेश्चन थोड़ा टेक्निकल है, सो ध्यान से कर लीजिएगा, ठीक। Thank you.